आज हम लोग पढ़ेंगे शिक्षण के प्रमुख सूत्र। शिक्षण के प्रमुख सूत्र अगर हम पढ़ेंगे, क्योंकि पर्यावरण की शिक्षण क्लास चल रही है, इसके पहले हम लोगों ने दो वीडियो शिक्षण के पढ़ लिए थे, तीसरी वीडियो एक तरह से आपको है ये। तो यहाँ पे जो शिक्षण के सूत्र पढ़ेंगे तो उसके बारे में एक बात जान लीजिएगा। जैसे गणित को सॉल्व करने के लिए हमें सूत्र याद करा जाता है, सूत्र के आधार पर हम गणित के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, हल करते हैं। उसी प्रकार शिक्षण के भी सूत्र होते हैं। माने पर्यावरण को आसान और सरल तरीके से पढ़ाने के लिए उसके प्रमुख सूत्र हैं। माने पर्यावरण के अधिगम को प्रभावशाली और सफल बनाने के लिए कुछ शिक्षण सिद्धांतों को भी अपनाया जाता है। उसके साथ साथ एक शिक्षक शिक्षण सूत्रों का भी प्रयोग करता है या करना चाहिए, जो कक्षा कक्ष को प्रभावशाली, अध्ययन को प्रभावशाली और बनाया जा सकता है। इसके लिए कुछ निम्नलिखित सूत्र हैं, उन सभी सूत्रों को एक एक करके क्रम से पढ़ते हैं, लिखते भी चलते हैं ताकि आप उसे लिखते चलिएगा। पहला है ज्ञात से अज्ञात की ओर। मैं गलती से इसके पहले वीडियो में पढ़ा दिया था जहां सिद्धांत की बात कर रहे थे, लेकिन वास्तव में उसे हमें शिक्षण सूत्र में पढ़ना है किसे, ज्ञात से अज्ञात की ओर। इधर से ज्ञात से अज्ञात की ओर, यहाँ से अगर देखें हम लोग तो ज्ञात से अज्ञात की ओर, अज्ञात की ओर हमने क्या देखा? पॉइंट नंबर ए, ज्ञात से अज्ञात की तरफ। देखिए, जो बालक होते हैं उन्हें अधिगम करने से पूर्व उस पढ़ाने जाने वाले विषय वस्तु के संबंधित पूर्व ज्ञान जो शिक्षार्थियों को जानता है कि पाठ आरंभ कैसे करना चाहिए, तो पूर्व के ज्ञान का आधार बनाकर ही बालकों को नवीन ज्ञान प्रदान करना चाहिए। जैसे यदि आपको पढ़ाना है, जैसे मान लीजिए आपको हवा पढ़ानी है या हवा में भार होता है ये पढ़ाना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, पूर्व ज्ञान लेंगे कि पहले दो गुब्बारे लीजिए, उनको में हवा भरिए, फूल गया, फिर एक रस्सी में बांध दीजिए, जैसे दीपावली में तराजू बनाते हैं, फिर उसे एक गुब्बारे को फोड़ दिया, क्या होता है, दूसरा लटक जाता है। इसका मतलब वायु में क्या होती है, भार होती है। तो बालक को पढ़ाने के लिए हम उसके पूर्व ज्ञान का सहारा लेना पड़ता है, अर्थात हम उसे ज्ञात से अज्ञात की तरफ ले जाते हैं। उसे फसल पढ़ाने से पहले हम उससे ये पूछते हो क्या खा कर आया था, फिर बताएगा जैसे सर रोटी सब्जी खा के आए थे। अच्छा रोटी कौन बनाया था, मम्मी बनाई थी। अच्छा मम्मी कैसे बनाई थी, आटे से। आटा कहाँ से आया था, पापा लाए थे। पापा कहाँ से लाए थे, चक्की से। चक्की कहाँ गया था, खेत से। अच्छा खेत में आया था, खेत में कैसे हुआ, पापा गेहूं डाले, बड़ा बड़ा हो गया, फिर उसको काट के उसमें से गेहूं निकाले। गेहूं कैसे निकाला गया, थ्रेसरिंग से। हाँ थ्रेसरिंग से सर। तो क्या होगा, अब वो थ्रेसरिंग जान गया। इस प्रकार हम उसके पूर्व ज्ञान को जोड़कर ही उसे नए ज्ञान को तरफ अग्रसर करते हैं, अर्थात यह ज्ञात से अज्ञात की तरफ सूत्र का पालन करता है। फिर आगे हम ये देखते हैं कि जो बालक होते हैं वो, जैसे अगर आपको अगर गणित के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आप अगर एलसीएम पढ़ाना चाह रहे हैं तो उसके पहले आप क्या पढ़ाएंगे, भिन्न पढ़ाएंगे। कि बिना भिन्न, सॉरी भिन्न पढ़ाना है आपको तो उसके पहले एलसीएम पढ़ाएंगे, लक्ष्य पढ़ाएंगे।
मतलब बिना ल के आप भिन्न नहीं पढ़ा सकते। उसी तरह भोजन पढ़ाने से पूर्व या पाचन पढ़ाने से पूर्व आपको भोजन पढ़ाया जा सकता है। अगर आप भोजन सही से नहीं पढ़े हैं, भोजन के बारे में नहीं पढ़े, तो आप पाचन नहीं पढ़ा जा सकता। माने पाचन का अधिगम तभी प्रभावी होगा जब बालक को भोजन के विषय में पता हो, भोजन से क्या मिलता है। अगला पढ़ेंगे शिक्षण सूत्र जो है मूर्त से अमूर्त की ओर। क्या है? मूर्त से अमूर्त की तरफ। अगला पॉइंट है मूर्त से किधर की तरफ? अमूर्त की तरफ। अमूर्त की तरफ। अगर मूर्त से अमूर्त की बात करें तो जो बालक होते हैं प्रारंभ में वह ऐसी बातें करना प्रारंभ करते हैं, जैसे अगर हम बालक की बात करें तो उनको पहले ऐसी बातें बताना चाहिए जिससे वो देख सके, महसूस कर सके, छू सके। उसके बाद वो कल्पना करना, ज्ञान करना चाहिए। जैसे अभी पहले क्या बताते, जैसे गणित अगर पढ़ा रहे हैं, अगर इस का गणित में प्रयोग करते हैं, पहले कहते कितना पेन, 1, अब कितना हो गया 2, फिर कितना होता है 3, फिर कितना हो गया 4। अब कहेंगे इसमें से अगर एक निकल गया कितना हुआ 3। तो पहले उसे मूर्त वस्तु दिखाते हैं, फिर वस्तु हटा देते हैं। कहते हैं मेरे पास 4 पेन थी, एक खो गई, कितनी बची 3। फिर कहते हैं मोहन के पास 5 भैंस थी, 2 गायब हो गई, कितनी बची 3। तो पहले उसे मूर्त वस्तु दिखाते हैं, मूर्त वस्तु के बाद उसे अमूर्त की तरफ ले जाते हैं। उसी तरह पर्यावरण की कक्षा कक्ष में बालक को ऐसी बातें ज्ञात करना चाहिए जिससे वो छू सके, देख सके, महसूस कर सके। उसके बाद ही वो कल्पनाशील या अमूर्त का ज्ञान कराना चाहिए। जैसे बालक को एक उड़ने वाले पक्षी या एक घोड़ा दिखाया गया, उसके बाद कहा गया कि सोचो कि उड़ने वाला घोड़ा कैसा होगा, तब कल्पना करेंगे उड़ने वाले घोड़े के भी पंख होंगे तभी तो उड़ता होगा। माने अब अगर ये बता दिया जाए कि एक गधा है और एक पक्षी है, तो पक्षी कैसे उड़ता है, तो पक्षी बारे में बताया उसके पंख होते उड़ता है। फिर कहीं गधा उड़ेगा तो बालक कहेगा नहीं, गधा नहीं उड़ पाएगा, क्यों, उसके पास पंख नहीं है। इस प्रकार हम क्या कर सकते हैं, उसे मूर्त से अमूर्त की तरफ ले जाएंगे। माने उसे हम पक्षी और जब तक गधे को नहीं दिखाएंगे, उसके बारे में नहीं समझाएंगे, तब तक बालक इसमें नहीं समझ पाएगा। इसलिए पर्यावरण के शिक्षण के लिए मूर्त से अमूर्त की तरफ अग्रसर होना महत्वपूर्ण होता है। अगला जो शिक्षण सूत्र है वो सरल से जटिल की ओर है। वो क्या है? सरल से जटिल की ओर। सरल से जटिल की ओर। ठीक है, अगर सरल जटिल की बात करें तो जो बालक होते हैं उनको अधिगम की शुरुआत सबसे सरल बातों से करनी चाहिए। उसके बाद हमें जटिल अवधारणा या तथ्यों को विवेचना करना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए, विवेचना नहीं बताना चाहिए।
ऐसे विभिन्न प्रकार के, जैसे अगर आवास पढ़ा, आज की क्लास चलिए आवास पढ़ाते हैं तो उसमें बालकों से प्रश्न करना चाहिए, कैसे रहते हैं, कहाँ रहते हैं, उनके मकान कैसे हैं, उनके बगल में मकान कैसे हैं, विद्यालय कैसा बना है। अपने घर से पूछिए, दादा से कि पहले मकान कैसे होते थे। उसके बाद उन्हें विभिन्न क्षेत्रों के आवासों के बारे में चर्चा करिए, फिर उनकी भिन्नताओं के बारे में बताइए, ऐसा क्यों है, क्या कारण है। तो माने हम हर चीज़ को सरल से जटिल की तरफ ले चलते हैं या सरल से जटिल की तरफ अग्रसर होते हैं। अगला जो है वह है पूर्ण से अंश की ओर। किधर है? बी है आपका, पूर्ण से अंश की ओर, पूर्ण से अंश की ओर। क्या है ये? पूर्ण से अंश की ओर। अब इसमें क्या है, अगर हम अधिगम की बात करें तो जो अधिगम होता है या जो उसको कराने से पहले पाठ की सारांश बताना चाहिए। जैसे कोई कहानी पढ़ाना चाहिए, कोई किताब पढ़ाना चाहिए, फिर उसके बारे में बता दीजिए, क्योंकि जब वो पढ़ा रहे हो तो बालक के अंदर क्या होनी चाहिए, उत्सुकता होनी चाहिए। आपको हिंदी शिक्षण में हमने पढ़ाया था, उसके बाद उसके विभिन्न अंशों के बारे में बताना चाहिए। जैसे अगर हम बालकों को अगर हम फसल के बारे में पढ़ाने जा रहे हैं तो पहले फसल क्या उसके बारे में बता दें, ठीक है, जैसे कैसे आता है, क्या खाते हैं, उसकी भूमिका को बता दें, तब हम तथ्यों को बताएं। अगर यातायात के साधन के विषय में आप पढ़ा रहे हैं तो उसके पहले यातायात के साधन के विषय में बताना चाहिए, उसके उपरांत यातायात साधनों के फायदे क्या है, नुकसान क्या है, पहले जमाने के लोग कैसे यूज करते थे, अब कैसे यूज करते हैं, आपको घर कैसे जाते हैं पैदल, अगर साइकिल जाएंगे क्या होगा, और तेज जाएंगे, गाड़ी जाएंगे तो और तेज, मतलब फिर क्या होगा, बालक कल्पनाशील होगा, फिर उसे पूर्ण से हम अंश की ओर आसानी से ले जा सकते हैं। इसलिए हम उसे अध्ययन अध्यापन के लिए शिक्षण सूत्र में पूर्ण से अंश की तरफ ले जाने के लिए ये सबसे प्रमुख बातें हैं कि हम उसे क्या करेंगे, धीरे धीरे नीचे से ऊपर की तरफ ले जाएंगे, मतलब सरल से जटिल की तरफ जैसे वैसे पूर्ण से अंश की तरफ हमें उसे ले चलना है। फिर देखते हैं विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर। देखिए शिक्षण विधियां केवल गणित के पर्यावरण के लिए नहीं है, ये गणित के लिए भी काम करेगी। मैंने कहा ये आपके नजरिया है, आप किस नजरिए से देखते हैं। सबसे पहले जो बालक होते हैं उन्हें विशेष उदाहरण देकर उसके विषय को स्पष्ट करना चाहिए, उसके बाद ही अनुदाहरण देते हुए विषय का सामान्यीकरण करना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि आप उसे जब पढ़ाना शुरू करें तो पहले उसे डायरेक्ट थियरी पढ़ाना शुरू करें। देखिए आगमन विधि में हमने आपको पढ़ाया था, गणित की शिक्षण विधि में जो मैंने आगमन विधि पढ़ाया था, वो शिक्षण विधि में कहीं ना कहीं मैंने इस बात को स्पष्ट भी किया था कि आगमन शिक्षण विधि कैसी है। तो वहां पर भी हमने देखा कि विशिष्ट से सामान्य की ओर जाने के लिए हम क्या करेंगे, उन्हें पहले छोटी छोटी अवधारणाओं को प्रस्तुत करेंगे। जैसे बालक को ये बताना चाहिए कि भोजन हमारे लिए किस लिए आवश्यक है, उसके बाद उदाहरण द्वारा स्पष्ट करना चाहिए कि अन्य जीवों को भी भोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, बल्ब क्यों जलता है, इसके पास अगर लाइट नहीं रहेगी तो बल्ब नहीं जलेगा, गाड़ी कैसे चलती है बताएगा सर पेट्रोल चलती है, पेट्रोल नहीं रहेगा तो नहीं चलेगा, जनरेटर कैसे चलता है, डीजल चलता है, डीजल नहीं रहेगा तो नहीं चलेगा। उसी प्रकार हमें अगर भोजन नहीं मिलेगा तो हम नहीं चल पाएंगे, माने बिना भोजन के हम रह नहीं पाएंगे, जीवित नहीं रह पाएंगे। फिर एक बात और स्पष्ट हुआ कि इस प्रकार भोजन को क्या देता है, मनुष्य को ऊर्जा देता है, शक्ति देता है। ये इस प्रकार से हम क्या करेंगे, सामान्यीकरण करके उसका प्रस्तुतिकरण करना चाहिए। सभी जीवों को इस प्रकार भोजन की आवश्यकता होती है, बिना भोजन के कोई भी जीव जीवित नहीं रह सकता। जिस प्रकार किसी भी वस्तु को चलने के लिए ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, वैसे जीवों को भी जीवित रहने के लिए उन्हें ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। ये सारी बातें उन्हें स्पष्ट करने के अगर आप बता देते हैं तो बालक क्या होता है, उनके प्रति उनका जो अधिगम होता है वो और बेहतर तरीके से हो पाता है। फिर विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ये भी हमने पढ़ा था, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। अगला हम लोग पढ़ेंगे विश्लेषण से संश्लेषण की ओर या की तरफ, विश्लेषण से संश्लेषण की तरफ। इसे नोट्स बनाते चलिएगा, और अगर आपने ऑनलाइन क्लास ज्वाइन किया तो ठीक है, क्योंकि पेड क्लासेस चल रही हैं, फिर भी ऊपर नंबर देके संपर्क कर सकते हैं ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए। और टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करेगा, सर्च करेगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, और E-Learning with Durgesh को ज्वाइन कर लीजिएगा तथा इस वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा तैयार करिएगा, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और आप बेहतर स्कोर भी कर पाएंगे। और हमने पहले बताया ये uptet, CTET सभी के लिए, और यह सभी विषयों के शिक्षण में काम करेगा, क्योंकि हम आपको शिक्षण सूत्र ही पढ़ा रहे हैं और शिक्षण सूत्र सभी विषयों के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं, अगर हम पढ़ाई वाली की जाने वाले जो विषय वस्तु के तथ्यों के विषय में व्यापक जानकारी देना चाहिए, उसके बाद ही हमें तथ्यों को संयोजित करके संश्लेषण करना चाहिए। मैंने वहाँ बताया था विश्लेषण विधि माने हाथ को खोल देना, संश्लेषण माने समेट लेना, मतलब पहले उन्हें विस्तृत बताना चाहिए, फिर बाद में उन्हें संक्षिप्त करके उदाहरण देकर समझाना चाहिए। अर्थात किस विषय वस्तु पर व्यापक रूप से चर्चा करके फिर उसका सारांश प्रस्तुत करना चाहिए, उसे कई उदाहरण द्वारा बता देना चाहिए ताकि उसे समझाते समय आसानी से समझ में आ सके। जैसे अगर हम आपको ये पढ़ाना है कि अगर पेड़ ना होते तो क्या होते, तो पहले ढेर सारे पेड़ की उपयोगिता की बता दे, फिर बालक खुद बताएगा सर पेड़ ना होते तो ये चीज़ें होती। अगर जंगल की कटाई के बारे में दें कि जंगल अगर कट रहे हैं उससे क्या क्या नुकसान होंगे, तो उससे चर्चा करेंगे तो यह पहले सारा प्रस्तुत किया जा सकता है कि जंगल से पर्यावरण में संतुलन बनाए रखने के लिए अति आवश्यक है, जंगल ना होते तो क्या होते, पेड़ ना होते तो क्या होते। तो बालक क्या करेगा, पेड़ के बारे में, जंगलों के बारे में जानकारी इकट्ठा करेगा, एकत्रित करेगा। इस प्रकार हम उसके अधिगम को और बेहतर तरीके से देख सकते हैं, उसके अधिगम को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो इसके बाद है ये शिक्षण हो गया। इसके बाद अनुभव से तर्क की ओर, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। अनुभव से तर्क की ओर, तर्क की ओर, ठीक है, अनुभव से तर्क की ओर। अगर अनुभव से तर्क की ओर की बात करें तो ये देखिए ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो बालक होते हैं वो अपने आसपास का जो वातावरण होता है वह उसका अवलोकन करते हैं, उसके बाद उसका अनुभव करते हैं और उस अनुभव पे अपने अपने तर्क भी देते हैं। और जैसे अगर बालक कोई कहता है कि अगर पानी पत्थर फेंके तो पानी की छींटे आते हैं। दूसरा बालक कहता है नहीं नहीं नहीं, नहीं, अंदर से पानी पत्थर डालने पे पानी ऊपर की तरफ आता है। तो इस प्रकार दोनों के तर्क सही है, दोनों के तर्क क्या है, सही है। माने जो बालक देखता है, जैसा बालक देखता है वैसा ही वो बताता है। ऐसा CTET प्रश्न आए हैं जब हम प्रश्न सीरीज सॉल्व करेंगे तो हम आपको बताते चलेंगे कि मैंने क्या क्या चीज़ें आपको पढ़ा दी हैं। फिर आगे देखते हैं कि जैसे अगर कोई बालक ये कहता है कि हल्दी लगाने से चोट ठीक हो जाती है, जबकि दूसरा बालक ये कहता है नहीं नहीं नहीं, लौंग खाने से दांत का दर्द ठीक हो जाता है, तो दवा की जरूरत नहीं पड़ती। दोनों का तर्क यही है कि बिना दवा खाए भी सही हो सकते हैं, लेकिन ये बताया जा सकता है कुछ मसालों के दवाई के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है। इससे जो बच्चे हैं उन्हें संसार में अनेक प्रकार की बातें समझ में आएंगी, जोड़ने, विमर्श करने और सीखने की प्रक्रिया को भी बढ़ाता है। मानिए स्पष्ट हो जाएगा कि अनेक प्रकार के मसाले ऐसे हैं जिन्हें दवा के रूप में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगला टॉपिक हम लोग देखेंगे, काफ़ी लंबा होता जा रहा है। तो दरअसल वीडियो आपको इसलिए शॉर्ट लग रहा हो क्योंकि हम लोग देख रहे हैं हल्के में पढ़ ले रहे हैं, सारी जल्दी से ख़त्म कर दे रहे हैं, लेकिन वास्तविकता यह है कि इसे और बड़े तरीके से पढ़ा सकते थे, लेकिन हम आपको आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक को पढ़ा रहे हैं। ये CTET, UPTET, SuperTET, DSSB सभी के लिए काम करेगी, इस बात को कदाचित न भूलिएगा। और ये शिक्षण सूत्र जो है ये सभी विषयों में काम करेगा, केवल पर्यावरण में ही नहीं, इसके साथ आप गणित में भी, बाल विकास में भी, हिंदी में भी, अन्य जगह भी इसे शिक्षण सूत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं। अनिश्चित से निश्चित की ओर, अगला क्या है, अनिश्चित से निश्चित की ओर, निश्चित की ओर। ठीक, यहाँ पे हमने देखा कि बालक का जो ज्ञान होता है वह अनिश्चित और अस्पष्ट होता है, उसके ज्ञान की शुरुआत नाम मानकर ही हम लोग आगे बढ़ते हैं, फिर उसे निश्चित ज्ञान की तरफ अग्रसर होते हैं। मतलब जब बालक आता है तो उसके पास कोई भी चीज़ न स्पष्ट होती है न जानकारी होती है। अब एक अध्यापक, एक शिक्षक का काम क्या होता है कि उसके ज्ञान को शुरुआत मानकर उसे निश्चित ज्ञान की ओर क्या करना चाहती है, अग्रसर करना पड़ता है। अगला जो लास्ट है, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। अगला क्या है आपका, प्रत्यक्ष, ये लास्ट भी है, से अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की तरफ देखा जाए तो जो बालक होते हैं सबसे पहले प्रत्यक्ष ज्ञान देना चाहिए, उसके बाद अप्रत्यक्ष, क्योंकि प्रत्यक्ष ज्ञान में विद्यार्थी जो देखता है उसे सरलता से ग्रहण कर लेता है, जबकि अप्रत्यक्ष ज्ञान में जो होता है वो उसमें बालकों को कठिनाई होती है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस प्रकार वो सरलता से सरलता से ग्रहण कर लेता है, जबकि अप्रत्यक्ष ज्ञान को ग्रहण करने में उसे काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। जैसे अगर हम देखा जाए कि ग्रह उपग्रह के विषय में पढ़ाने से पहले बालकों को तारा सूर्य चंद्रमा के विषय में पढ़ाना चाहिए, क्योंकि तारा सूर्य चंद्रमा को विद्यार्थी देख पाता है जबकि ग्रहों को नहीं देख पाता। मतलब इस प्रकार हम प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर ले जाएंगे तो बालक को अधिगम जो होता है रुचिकर हो पाएगा और पूरे बेहतर तरीके से हो पाएगा। इस प्रकार हमने आज शिक्षण सूत्र को पढ़ लिया। इसके बाद हम लोग पर्यावरण की शिक्षण विधियाँ पढ़ेंगे। वैसे हमने गणित की शिक्षण विधियाँ पहले से पढ़ रखी है, इसलिए जब हम अन्य शिक्षण विधियाँ पढ़ेंगे तो आपके लिए सरल होगी और कहीं ना कहीं परिचित हो जाएंगे कैसे हमें पढ़ना है, क्या चीज़ें पढ़ना है। तो इसी के साथ आप सभी साथी को बहुत बहुत धन्यवाद। इसे नोट्स के लिए तैयार भी कर लीजिएगा, इन पॉइंट को नोट भी कर लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो छोटा है, 15-20 मिनट की वीडियो है, लेकिन जब मैं इसे कक्षा कक्ष में पढ़ाता, जब मैं इसे नोट डाउन करवाता तो यही वीडियो 1.5-1.5 घंटे की बनती है। लेकिन हमने क्या किया, आपको प्रमुख तथ्यों से अवगत कराया और हमने आपको लिखवाने से बचा दिया। मतलब हर एक टॉपिक की जब व्याख्यात्मक हम लिखवाते हैं रुक रुक कर, तो यही वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। फिर आपको लगता है नहीं नहीं हमने तो पूरी क्लास ली है, पूरा पढ़ा है, लेकिन ऐसा नहीं है, हमने किसी भी टॉपिक से समझौता नहीं किया, हर एक टॉपिक को आपको विस्तृत रूप से व्याख्यात्मक रूप से बताने का पूरा पूरा प्रयास किया है। फिर भी आप सभी साथियों को मैं ये कहना चाहूँगा कि तैयार कर लीजिएगा। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व करते रहिएगा, ताकि आपको ये पता चल सके कि हमने जो पढ़ाया है क्या वास्तव में आप उसका उपयोग कर पा रहे हैं या नहीं। इसी के साथ आप सभी साथियों को टेलीग्राम ऐप से जुड़िएगा, ऑनलाइन क्लास और नोट्स भी आपके लिए उपलब्ध हैं। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।